जैसे के मैंने कल शेयर किया था, मैं आ गई हूँ नियू वाले घर पे मैंने मेरे सिस्टर को बोला था आने के लिए कल नहीं आ पाई तो आज इसने अचानक सर्प्राइज दी और कल रात नियू वाले घर पे बहुत अच्छे नीन आई है सुबे भी जल्दी जल्दी उठी हो तो अभी मैं खानी की तयारी कर रहे हूँ मम्मी और मैंने बहुत सादर सिदा खा लिया था और अभी पॉपी आई है इसलिए मैंने रात का और लंच भी तयारी की मतलब एक साथ ज्यादागर के बना लिया पॉल्टी कलर सबसी जो मुझे बहुत पसंद है और मैं देख रहे हूँ मेरे बहन को भी वही पसंद है जो मैं मुझे पसंद है और यहां तो पास-पास जगानी है इसलिए हमने ये पॉथा इधर ही रखा था तो अभी हम दोनों लेके जा रहा है चट पे तो दोस्तों कहीं न कहीं जुगार तो होई ही जाता है ओनर ने कहा है कि उपर रखने के लिए पहले बड़ी टेंशन में थी क्योंकि ये घर मैंने थोड़ा छोटा लिया है फीचर के बार में सोचके बहुत पहले से ही मैं सोच रही थी कि घर तो चेंज करना है बट इतना जल्दी मैं चेंज करने वाली हो मुझे नहीं पता था शायद भगवान का ही मर्जी है अचानक फ्लाड हो गया उसके बाद हम लोग निकल गए यहां से फैसे तो निकलना था बट कब पता नहीं था अगर नहीं था हवा खाने हम ओपर आ सकते है तो यहां सब कुछ पास में है मेरे ममी के जो दुकान है वो भी पास में ही है और यह फूल कितना प्यारा लग रहा है काफी समय हम दोनों भेनों ने वक्त विता इसके बाद हम नीचे चले आए चाई वाई पेके पॉपी चली गई तो यह है दो दिन बाद अपने हाथ को मैंने कटवा लिया इधर जोर से मैंने दर्वाजा बन करते टाइम मेरा हाथ कट गया है और ऐसे थोड़ा सा बलड निकल गया तो यह छोटा सा कट है तब ही मुझे डर लगता है क्योंकि वो स्टील है जिससे कट हुआ है तो इस पे मैंने अभी फिलहाल बोरोलिन लगाया है अभी मैं निकल चुकी हूँ घर का समान और मैं सोचने हूँ पास में होमियोपिती का चैंबर है वहाँ से दवाई दे दूँ और चैंबर खुला नहीं था और शाम को फिर से सर्प्राइब मिल गिया मेरी मौसय को और दोनोravOOOOOOOOO तो उस दिन सारा दिन हम पाचो ने घर धूंते धूंते हम लोगों ने सारा दुनिया घूं लिया था और घर बहुत ही पास ही मिल गया तो अभी मौसी चली गई अभी आई हूं दॉक्टर के पास और यहां दॉक्टर अंकल बहुत सुईट है मैंने कैशी नहीं लाई थी तो अभी बोले कि बाद में पे करने के लिए तो गाइस थैंक यू सो मच पूर वाचिंग आज को व्लॉक एट